दोस्तों, इंडियन एयरलाइंस की उड़ान 814 जिसे आमतौर पर IC 814 के नाम से भी जाना जाता है, शुक्रवार 24 दिसंबर 1999 को नेपाल के काठमांडू में त्रिभुवन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे से दिल्ली के इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के लिए स्केड्यूल्ड फ़्लाइट थी, जिसे कि मिडवे टेररिस्ट द्वारा hijack कर लिया गया था। IC 814 काठमांडू से दिल्ली के लिए उड़ान भरती है। विमान को सैंतीस वर्षीय कैप्टन देवी शरण और फ़र्स्ट ऑफिसर राजेंद्र कुमार, अठावन वर्षीय फ़्लाइट इंजीनियर अनिल कुमार जागिया द्वारा ऑपरेट किया जा रहा था। उस वक्त विमान में 180 पैसेंजर्स इंक्लूडिंग क्रू सफ़र कर रहे थे। एयरबस के विमान 814 को लगभग साढ़े पाँच बजे भारतीय हवाई क्षेत्र में प्रवेश करने के तुरंत बाद हरकत उल मुजाहिदीन के पाँच नकाबपोश पाकिस्तानी आतंकवादियों ने अपहरण कर लिया जाता है। स्की मास्क पहने एक व्यक्ति ने विमान के अपहरण होने और उसमें बम होने के बारे में फ़्लाइट अटेंडेंट से संपर्क किया। हाईजैकर्स ने कैप्टन से कहा कि वे दिल्ली की स्केड्यूल्ड डेस्टिनेशन पर उतरने की बजाय पश्चिम की ओर पाकिस्तान की ओर फ्लाई करें। पर कैप्टन ने जैसे ही पाकिस्तान एयर स्पेस में दाखिल होकर पाकिस्तानी एटीसी से लाहौर के अलामा इकबाल अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर लैंड करने की परमिशन मांगी तो उन्होंने मना कर दिया। अमृतसर एटीसी ने शाम छह बजकर चार मिनट पर प्लेन से संपर्क किया। स्थानीय समय अनुसार कैप्टन ने रिक्वेस्ट किया कि भारतीय एटीसी फ़्लाइट को लाहौर में उतरने की अनुमति देने के लिए पाकिस्तानी एटीसी से संपर्क करें। हालाँकि पाकिस्तानी सीमा के पास स्थित होने के कारण अमृतसर में उतरना अधिक उचित था, लेकिन आतंकवादियों ने विमान के अमृतसर में उतरने पर 10 बंधकों को मार डालने की धमकी दी। भारत द्वारा शाम साढ़े छह बजे लाहौर एटीसी से संपर्क करने के बाद भी पाकिस्तान ने जहाज़ को लैंड करने की अनुमति नहीं दी। फिर जैसे तैसे कैप्टन ने हाईजैकर्स को इन्फ्लुएंस करके ये कहा कि हमें अमृतसर में लैंड करना ही होगा, अदरवाइज़ प्लेन में फ्यूल खत्म हो जाएगा और जहाज़ क्रैश कर जाएगा। परिणाम स्वरूप IC 814 अमृतसर की ओर बढ़ता गया और लास्ट में अमृतसर एयरपोर्ट पर लैंड हो जाता है। IC 814 में लगभग एक घंटे की देरी के बाद ईंधन भरा गया। इसके बीच कैप्टन ने इंडियन अथॉरिटी से कोऑर्डिनेशन करके एटीसी से जहाज़ को दोबारा ना उड़ने देने के लिए सीक्रेटली संदेश भेजा। पर यह बात हाईजैकर्स को पता चल गई, जिसके परिणाम स्वरूप उन्होंने जहाज़ पर बंधकों पर हमला करने और उन्हें मारना शुरू कर दिया। अब इंडियन ऑफिशियल्स ने प्लेन को उड़ने से रोकने के लिए एक फ्यूल ट्रक को रनवे पर लाकर खड़ा करने की कोशिश की ताकि विमान टेक ऑफ़ ना कर सके। पर हाईजैकर्स को जब ये सस्पिशियस टैंकर विमान की ओर आते दिखा तो उन्होंने ज़बरदस्ती गन पॉइंट पर कैप्टन को इमीडिएटली टेक ऑफ़ करने को कहा। इस टेक ऑफ़ के दौरान विमान उस फ्यूल टैंकर से क्रैश होते होते बचा और शाम सात बजकर उनचास मिनट पर जहाज़ दोबारा अमृतसर से टेक ऑफ़ हो गया। अमृतसर से अधिक ईंधन न मिलने के बावजूद IC 814 लाहौर की ओर उड़ गया। पाकिस्तानी एटीसी द्वारा विमान को उतरने की अनुमति नहीं दिए जाने के बाद भी कैप्टन ने विमान को क्रैश लैंडिंग कराने का प्रयास किया। इस डिसीज़न से IC 814 का उतरना असुरक्षित हो गया, क्योंकि लाहौर एटीसी ने हवाई अड्डे की लाइटें और नेविगेशन सपोर्ट बंद कर दी थी। पाकिस्तानी एटीसी ने अंततः कैप्टन की रिक्वेस्ट पर कि अगर जहाज़ को लैंड नहीं किया गया तो वो लाहौर में क्रैश कर जाएँगे। आखिरकार रात आठ बजकर सात बजे उड़ान को लाहौर में उतरने की अनुमति मिल गई। भारत ने विमान को लाहौर से डिपार्चर रोकने के लिए इंडियन ऑफिशियल्स को लाहौर भेजा। पाकिस्तानी अधिकारियों ने रनवे की लाइटें बंद कर दी और विमान को पाकिस्तानी आर्मी ने घेर लिया। ऑफिशियल्स ने आतंकवादियों को विमान में सवार यात्रियों को रिहा करने के लिए मनाने का भी प्रयास किया, लेकिन असफल रहे। यहाँ इंडियन ऑफिशियल्स की कोशिश यही रही कि बंधकों को आज़ाद करवाया जा सके, पर वे भी नाकाम रहे। अगेन आतंकवादियों की मनमर्जी और प्रेशर के कारण जहाज़ में दोबारा फ्यूल भरा गया और जहाज़ फिर से काले आसमान में उड़ गया। इस बार विमान ने टेक ऑफ़ लिया मिडल ईस्ट की तरफ़। हाईजैकर्स ने प्लेन को दुबई और ओमान में उतारने का प्रयास किया, पर वो असफल रहे। ओमान ने तो स्ट्रिक्टली अपने एयरबेस में दाखिल होने से भी उन्हें मना कर दिया। उसके बाद यूएई ने IC814 को अपने military base airport Al Minhad air base पर उतरने की परमिशन दी। यहाँ पर एमिरेट्स अथॉरिटीज की मदद से इंडियन अथॉरिटीज ने अपने 27 पैसेंजर्स को हाईजैकर्स से रिहा करवाया। अब हाईजैकर्स ने तय किया कि अफ़गानिस्तान में कंधार अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा उनकी लास्ट डेस्टिनेशन होगी। अब अफ़गानिस्तान के कंधार एयरपोर्ट पर जहाज़ को ले जाया गया और तालिबान ने एज अ मीडिएटर बनकर इंडियन अथॉरिटीज एंड हाईजैकर्स के बीच कम्युनिकेशन करने को कहा। अब यहाँ इस पॉइंट पर काफ़ी क्रिटिकल सिचुएशन थी, क्योंकि इंडियन अथॉरिटीज और बाकी की कंट्रीज़ तालिबान से कांटेक्ट नहीं करना चाहती थी, पर इंडियन ऑफिशियल्स कुछ कर नहीं सकते थे क्योंकि विमान अब तालिबान के हवाले था। आतंकवादियों को विमान के यात्रियों को और अधिक नुकसान पहुँचाने से रोकने के लिए तालिबान ने अपने सैनिकों की मदद से विमान को चारों ओर से घेर लिया। पाकिस्तान इंटर सर्विस इंटेलिजेंस यानी कि आईएसआई ने हाईजैकर से कोऑर्डिनेशन कर होस्टेजेस को छुड़ाने का प्रयास किया। यहाँ आतंकवादियों ने अपनी मांगे फाइनली इंडियन अथॉरिटीज के सामने रखी कि उन्हें ढेर सारा पैसा चाहिए और इंडिया कुछ और टेररिस्ट को भी रिहा करे। बहुत जदोजहद के बाद इंडियन अथॉरिटीज ने आखिरकार इन आतंकवादियों की बात मानी और उन्होंने होस्टेजेस को रिहा किया। आतंकवादी अपने मकसद में कामयाब रहे और वो तालिबान की मदद से फरार हो गए। इस जहाज़ को जनवरी 2000 में वापस इंडिया लाया गया और 2001 में रिटायर कर दिया गया। तो दोस्तों, ये थी पूरी कहानी ऐसे hijack की जिसने पूरे वर्ल्ड में तहलका मचा दिया था। इस hijack के बाद एयरपोर्ट्स पर सिक्योरिटी और भी सख्त हो गई और फिर दोबारा इंडियन aviation में ऐसा hijack कभी नहीं हुआ।